आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows Channel Laptop में Command Prompt के जरिए Group Policy Editor किस तरह Open कर सकते हैं उसके लिए आपको सबसे पहले Type Here to Search में Type करना है CMD CMD Type करने के बाद आपको दिखाई देंगा Command Prompt आपको इसे Open करना है फिर आपको यहाँ पर Command Type करना है gpedit.msc यह Command Group Policy Editor ओपन करने की है और फिर आपको इंटर का बटन दबा देना है तो आप देख सकते हैं Local Group Policy Editor ओपन हो गया है तो इस तरह से आप Command Prompt के जरिए Group Policy Editor ओपन कर सकते हैं Windows 10 Laptop में कर दो आपको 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 झाल झाल झाल